गंगा माता की, गंगा माता की, श्री राम जन्मभूमि की, श्री राम जन्मभूमि की।
राजस्थान के बीकानेर की जमीन से योगी आदित्यनाथ ने कह दिया, वही होगा जो लोग चाहते हैं।
जो आप चाहते हैं वे भावनाएं साकार रूप लें, इसलिए एक दीप जरूर जलाएं भगवान राम के नाम पर और पूरे देश के अंदर जलाएं, क्योंकि वह काम बहुत जल्दी होगा। अब वह समय आ चुका है और दीपावली से इस कार्यक्रम को हमें आगे बढ़ाना है।
योगी आदित्यनाथ पहले ही कह चुके हैं कि इस बार दिवाली के मौके पर ayodhya से खुशखबरी आएगी। अब बीकानेर की जमीन से कह रहे हैं कि जल्द ही काम शुरू होगा।
कि वह काम बहुत जल्दी होगा।
हिंदुस्तान के सवा अरब लोग ये नहीं समझ पा रहे हैं कि आखिर योगी ayodhya से कौन सी खुशखबरी देंगे, जबकि ayodhya विवाद Supreme Court में है। ऐसे में सवाल उठता है कि क्या सरकार ने कानून के जरिए राम मंदिर बनवाने की तैयारी कर ली है। उधर राम मंदिर को लेकर ayodhya में साधु संतों की बेचैनी बढ़ती जा रही है।
Dharmadesh के आदेश पर भाजपा को मंदिर निर्माण की प्रक्रिया पूरी करना चाहिए, इसलिए कि श्री राम मंदिर के नाम पर ही भाजपा सारे देश में आई, बीस राज्यों में सरकार बनाई। भारत की प्रधानमंत्री की गद्दी पर माननीय अटल बिहारी वाजपेयी ayodhya के राम मंदिर मुद्दे पर बने।
तो मैं आज स्पष्ट कर देना चाहता हूं कि पाँच दिसंबर तक माननीय प्राइम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी जी को मैं समय दे रहा हूं कि आप राम मंदिर पर कानून बना करके तारीख निश्चित कर दें। यदि पाँच दिसंबर तक ऐसा नहीं होता है तो छह दिसंबर को मैं कर लूंगा आत्मदाह।
महंत परमहंस दास ने चेतावनी दी है कि अगर पांच दिसंबर तक ayodhya में राम मंदिर के लिए कानून नहीं बना तो वो छह दिसंबर को आत्मदाह कर लेंगे। वहीं बीजेपी के ज्यादातर बड़े नेता भरोसा दे रहे हैं कि जल्द ही राम मंदिर के निर्माण का काम शुरू किया जाएगा।
ayodhya में भव्य मंदिर का निर्माण शीघ्र होगा, हम सब इंतजार कर रहे हैं और शीघ्र होगा।
योगी सरकार में मंत्री ब्रजेश पाठक ने कहा कि ayodhya में जल्द ही भव्य राम मंदिर का निर्माण होगा। उन्होंने साफ साफ कहा कि कानून अपनी जगह है और मंदिर बनना अपनी जगह। अब हिंदुस्तान के सवा अरब लोगों की नजरें ayodhya पर टिकी हुई हैं, जहां से सूबे के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से खुशखबरी देने का वादा किया है।